नमस्कार दोस्तों, India ab bolega में आपका स्वागत है। जौनपुर की नौ विधानसभा सीटों पर सातवें चरण में सात मार्च को होने वाले मतदान के लिए गुरुवार को कड़ी सुरक्षा के बीच कलेक्ट्रेट में नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई। पहले दिन कोई नामांकन नहीं हुआ, केवल इक्यानवे पर्चे लिए गए। इसमें प्रमुख रूप से शाहगंज से सपा के शैलेंद्र यादव ललई, केराकत से सपा के तूफानी सरोज, जफराबाद से जगदीश नारायण राय ने भी पर्चा लिया। नामांकन 17 फरवरी तक ऑफलाइन व ऑनलाइन दोनों तरीके से चलेगा। हालांकि प्रत्याशी को ऑनलाइन नामांकन करने के बाद मूल प्रति लेकर एक प्रस्तावक के साथ आरओ के समक्ष उपस्थित होना होगा। नामांकन पत्रों की जांच 18 फरवरी को और नाम वापसी 19 से 21 फरवरी तक हो सकेगी। वहीं मतदान 7 मार्च व मतगणना 10 मार्च को होगी। नामांकन के मद्देनजर जिला निर्वाचन विभाग की तरफ से सुरक्षा को लेकर कलेक्ट्रेट परिसर में बैरिकेडिंग के साथ जवानों की तैनाती की गई है। कलेक्ट्रेट के मुख्य गेट पर मेटल डिटेक्टर लगाए गए हैं, जहां से चेकिंग के बाद अंदर के लिए प्रवेश दिया जा रहा है। कलेक्ट्रेट के अंदर नामांकन स्थल पर जाने के लिए बैरिकेडिंग, सीसीटीवी कैमरा एवं बाहर सुरक्षा के कड़े प्रबंध किए गए हैं। नामांकन कक्ष के बाहर कोविड हेल्प डेस्क व गुब्बारा भी लगाया गया है। बताते चलें कि पहले दिन बदलापुर विधानसभा से कुल 16 प्रत्याशियों ने कुल 23 नामांकन पत्र लिए। शाहगंज विधानसभा क्षेत्र से सात नामांकन पत्र विभिन्न प्रत्याशियों ने लिया। जौनपुर सदर विधानसभा क्षेत्र से 15 नामांकन पत्र, मल्हनी से आठ, मोगरा बादशाहपुर से नौ, मछली शहर से चार, मड़ियाहूं से दस, जफराबाद से नौ, केराकत से छः नामांकन पत्र लिए गए।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी ज़रूर दबाइए।